दोस्तों, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों, आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर है, मोदी सरकार के लिए सौ दिनों का एजेंडा तैयार है, जाने क्या खास है। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में बीजेपी के प्रचंड जीत दर्ज कराते हुए पिछली बार से भी बड़ा बहुमत हासिल किया है। वित्त मंत्रालय में मोदी सरकार के लिए 100 दिनों का एजेंडा तैयार कर लिया है। इसके पीछे मकसद अर्थव्यवस्था को रफ्तार देना है। 2018 और 19 के अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर घटकर के 6.6 प्रतिशत पर आ गई थी। 100 दिनों का एजेंडा बाजार में डिमांड बढ़ाने, इनकम टैक्स के दरों में बदलाव, जीएसटी के नियमों में आसान करने के फोकस होगा। अंतिम बजट में की गई घोषणा के अनुसार आयकर के संबंध में स्लैब या कर के बदलाव में फैसला संभवतः जुलाई 2019 और 20 के अंतिम बजट में किया जाएगा। आपको बता दें कि सरकार की नई पहल क्या होगी। जी हां दोस्तों, स्वास्थ्य और फार्मा मंत्रालय में भी 100 दिनों का एजेंडा तैयार किया गया है। मोदी सरकार की सभी दवाओं को सस्ता करने के लिए अलग फार्मूला लाएगी। एजेंडा में इंडियन हेल्थ सर्विसेज का गठन किया जाएगा। आईएएस आईपीएस की तर्ज पर ऑल इंडिया सर्विसेज शुरू किया जाएगा। मेडिकल शिक्षा में भ्रष्टाचार के रोकने की पहल और नेशनल मेडिकल कमीशन बिल लाने की योजना है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि दूसरे टर्म में भी बना होगा जीडीपी का ग्रोथ रेट। जी हां दोस्तों, विश्लेषकों का मानना है कि एनडीए का इतनी शानदार जीत की ओर बढ़त इस बात का संकेत दे रहा है कि देश की माइक्रो इकोनॉमिक पॉलिसी आगे पांच वर्ष के लिए जारी रहेगी। ब्रोकरेज और अर्थशास्त्रियों ने कहा है कि नेताओं को देख करके कहा है कि इस टर्म की जीडीपी यानी सकल घरेलू उत्पाद की वार्षिक वृद्धि औसत दर बनी रहेगी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, आखिर क्यों उत्तर प्रदेश में फेल हुई एसपी बीएसपी गठबंधन। जी हाँ दोस्तों, दलित, पिछड़े और मुस्लिम वोटों की गोलबंदी कर बड़ी जीत हासिल करने की उम्मीद कर रहे एसपी बीएसपी आरएलडी गठबंधन के सारे गणित ध्वस्त हो गए हैं। माना जा रहा है कि यह गठबंधन लोगों को अपनी बात तक पहुंचाने में नाकाम रहा है। इसके अलावा कांग्रेस को शामिल न कर पाना भी कुछ हद तक गठबंधन के खिलाफ गया है। कांग्रेस के उम्मीदवार कई सीटों पर इस गठबंधन के लिए वोट कटवा साबित हुए हैं। उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा सीटों में से एसपी को 5, बीएसपी को 10 और आरएलडी को एक भी सीट नहीं मिला है। वहीं जिस बीजेपी को इस पार्टी के गठबंधन से बड़ा खतरा बताया जा रहा है। आपको बता दें कि पिछले चुनाव की तुलना में उनकी 9 सीटों की कमी हुई थी। बीजेपी को 2014 में यूपी में इकहत्तर सीटें मिली थी, इस बार उसे बासठ सीटें मिली है। 2018 में लोकसभा उपचुनाव में एसपी बीएसपी के साथ आकर के बीजेपी के हाथ ने से जिस तीन सीटों, जिसमें से फूलपुर, गोरखपुर और कैराना को छीन लिया था, बीजेपी ने उन सीटों को एक बार फिर से अपने नाम कर लिया है। को बता दें कि वोट सेटर कर रहे यूपी बीजेपी को उनचास दशमलव पांच छह फीसदी वोट मिले हैं। उधर एसपी को सत्रह दशमलव नौ छह फीसदी वोट मिले हैं और वहीं बीएसपी को उन्नीस दशमलव दो छह प्रतिशत वोट मिले हैं। आरएलडी को एक दशमलव छह सात फ़ीसदी वोट मिले हैं। इस तरीके से एसपी बीएसपी आरएलडी के यूपी में कुल अड़तीस दशमलव आठ नौ प्रतिशत वोट मिले हैं, जो बीजेपी को मिले वोट से भी काफ़ी कम है। इस आंकड़े से साबित हो गया है कि मायावती और अखिलेश यादव ने जिस मकसद से पुरानी दुश्मनी भुला करके चुनावी गठबंधन किए हैं, वे उसमें पूरी तरीके से नाकाम साबित हुए हैं। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने चुनावी प्रबंध के साथ साथ प्रधानमंत्री मोदी की शख्सियत एसपी बीएसपी गठजोड़ पर भारी पड़ गया है। राजनीतिक विश्लेषक प्रेम शंकर मिश्र ने न्यूज़ एजेंसी एएनआई से बताया है कि विपक्ष इक्कीसवीं सदी में नब्बे के दशक में रणनीति पर चुनाव लड़ रहा था। वह जाति अर्थमेटिक पर बिना कार्यकर्ताओं को विश्वास के लिए चुनावी मैदान में था। दरअसल एसपी बीएसपी का गठबंधन दो बड़े नेताओं का गठबंधन था। इसमें कार्यकर्ता अछूते थे। दोनों ने एक दूसरे को वोट बैंक ट्रांसफ़र करने की बात कही, लेकिन यह ज़मीन पर दिखाई नहीं दे रहा था। यूपी के जिस तरीके से नज़र आए, उसमें लगता था कि बीजेपी, एसपी, बीएसपी के जातीय गोलबंद को, रणनीति को कमज़ोर करने में सफल रहेगी। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा था कि मेरी जाति गरीबी से है। इस वाक्य में उन्होंने जाति समीकरण के वर्ण समीकरण के बदलने की कोशिश की थी। वहीं यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने आक्रामक हिंदुत्व अभियान के ज़रिए भी जाति गोलबंदी को कमज़ोर करने की कोशिश की थी, जिसमें बीजेपी ने यह रणनीति एसपी बीएसपी की रणनीति पर भारी पड़ गई। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, अमेरिका के प्रतिबंध के बाद भारत ने ईरान से कच्चा तेल खरीदना किया बंद। जी हाँ दोस्तों, अमेरिका के प्रतिबंधों से मिली छूट की अवधि इस महीने की शुरुआत में समाप्त होने के बाद ईरान ने भारत से कच्चा तेल खरीदना बंद कर दिया है। अमेरिका में भारत के राजदूत ने यहाँ यह जानकारी दी है। इस कदम के बाद भारत एक और नए देश बन जाएँगे जिसके ईरान से कच्चा तेल खरीदना बंद कर दिया है। अमेरिका ने ईरान के साथ परमाणु समझौते से खुद को अलग करने के बाद अपने खिलाफ कई आर्थिक प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। हालाँकि अपने आठ देशों की ईरान से कच्चा तेल खरीदने पर प्रतिबंध से छूट दी है। इस छूट की अवधि मई महीने के शुरुआती में समाप्त हो गई है। अमेरिका में भारत के राजदूत हर्षवर्धन श्रृंगला ने कहा है कि अमेरिका द्वारा प्रतिबंध से मिली छूट की अवधि बढ़ाने से इनकार करने जाने के बाद भारत ने ईरान से कच्चा तेल खरीदना बंद कर दिया है। और उन्होंने कहा है कि अप्रैल में भारत के ईरान से खरीदे जाने वाले कच्चे तेल की मात्रा करीबन 2.5 अरब टन से घटकर के एक अरब टन हो गई है। श्रृंखला ने संवाददाताओं से बातचीत करते हुए कहा है कि अमेरिका के लिए एक प्राथमिकता है, हालाँकि हमें उसकी कीमत चुकानी पड़ी है क्योंकि हमें सच के वैकल्पिक स्रोतों की तलाश करने की जरूरत है। उन्होंने कहा है कि भारत ने ईरान के साथ ही वेनेजुएला में भी कच्चा तेल खरीदना बंद कर दिया है। अगली बड़ी खबर, क्या rahul गांधी देंगे इस्तीफा? जी हाँ दोस्तों, गुरुवार के दिन ऐलान हो गया है कि मोदी महानायक है। 2019 का महाभारत मोदी प्रचंड बहुमत के साथ जीते। 2014 की मोदी लहर सुनामी में तब्दील हो गई। चारों ओर मोदी मोदी के जय जयकार हो रही है, तो वहीं दूसरी ओर कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी की हार की ज़िम्मेदारी ले ली है। सत्रहवीं लोकसभा के लिए हुए चुनाव में मतदाताओं के प्रचंड बहुमत के साथ देश की बागडोर फिर से एक बार प्रधानमंत्री मोदी के हाथों में सौंप दी है।
भाजपा ने इस बार 2014 में बड़ी और ऐतिहासिक जीत दर्ज की है। आपको बता दें कि पहले ऐसी गैर कांग्रेसी पार्टी जिसके लगातार दूसरी बार प्रचंड बहुमत हासिल की है, दस राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में क्लीन चिट स्वीप अपने दम पर 303 सीट सीटें पाई है। आपको वही बता दें कि दूसरी ओर कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी ने शनिवार को इस्तीफा दे सकते हैं, ये जानकारी सूत्रों के हवाले से आ रही है। खबर है कि rahul गांधी लोकसभा सीट के नतीजे आने के बाद गुरुवार को मीडिया के सामने पद से इस्तीफा देने का ऐलान करना चाहते थे, लेकिन पार्टी के नेताओं ने समझाने पर वो मान गए थे। अब शनिवार को कांग्रेस कार्य समिति यानी सीडब्ल्यूसी की बैठक में कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी इस्तीफा दे सकते हैं। आपको बता दें कि लोकसभा में कांग्रेस की बावन सीटें आई हैं, जबकि 2014 में कांग्रेस की 44 सीटें थी। rahul गांधी इस बार खुद अपने गढ़ यानी यूपी की अमेठी से चुनाव हार गए हैं। अमेठी से हार करके केवल और केवल वो वायनाड के सीट से जीत चुके हैं। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, 30 मई को मोदी फिर लेंगे पीएम की शपथ, शाम 4 बजे होगा शपथ ग्रहण समारोह। जी हां दोस्तों, 30 मई को दोबारा प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। उसके साथ राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी, निर्मला सीतारमण और कुछ अन्य मंत्री भी शपथ ले सकते हैं। आज शाम narendra modi कैबिनेट की बैठक करेंगे, जिसके बाद वो उसकी सरकार के मंत्री राष्ट्रपति को सौंप देंगे। लोकसभा चुनाव के बीजेपी की जबरदस्त जीत दिलाने के बाद narendra modi अब फिर दोबारा प्रधानमंत्री की शपथ लेने वाले हैं। सूत्रों के अनुसार मोदी और कुछ मंत्री 30 मई को शपथ ले सकते हैं। राष्ट्रपति भवन में 30 मई को शाम 4 बजे शपथ ग्रहण समारोह होगा। इससे पहले मोदी 28 मई को अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी जाएंगे और वहां पूजा अर्चना के बाद गंगा आरती में भी शामिल होंगे। बीजेपी की जोरदार जीत के बाद उत्साहित मोदी ने भविष्य के लिए अपनी प्राथमिकता भी तय कर दी है। मोदी की नई ब-, बनानी जा रही सरकार में सुषमा स्वराज और उमा भारती जैसे चेहरे नहीं दिखेंगे। पहली बार बीजेपी के सांसद बने चेहरों में से वो कुछ को अपने मंत्रिमंडल में शामिल कर सकते हैं, पर नजर इस पर है कि वो वित्त, गृह और रक्षा और अन्य मंत्रालय जेटली, राजनाथ और निर्मला सीतारमन को दोबारा देंगे या इन पदों को किसी और साथी पर भरोसा जताएंगे। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, माइक्रोसॉफ्ट बना रहा है बीपी नापने का चश्मा। जी हाँ दोस्तों, कंप्यूटर की दुनिया मशहूर कंपनी माइक्रोसॉफ्ट ऐसा चश्मा बनाने जा रही है जो ब्लड प्रेशर नापने का काम करेगा। इस चश्मे में ऑप्टिकल सेंसर लगे होते हैं जो रक्तचाप नापने के लिए डिवाइस के रूप में काम करेगा। इसे ग्लोबल नाम दिया गया है। ऐसे रक्तचाप के नापने वाली किसी अन्य डिवाइस की तुलना से पहचानना और इस्तेमाल करना काफी आसान हो जाएगा। इस डिवाइस में ऐसे ऑप्टिकल सेंसर लगे होते हैं जो यूजर्स के किसी भी प्रकार के इंटेलेक्चुअल के बिना काम करता है। पारंपरिक तौर पर रक्तचाप की गणना के लिए बाजू में एक पट्टी लपेटकर उसे मशीन से जोड़ करके रीडिंग लेनी होती है, लेकिन इस चश्मे के पहन करके लगातार रक्तचाप की रीडिंग बिना किसी झटके के ली जा सकती है। हालांकि माइक्रोसॉफ्ट ने चश्मे के परीक्षण के दौरान बेहतरीन प्रदर्शन किया है, लेकिन अभी इसे माइक्रोसॉफ्ट ने बाजारों में उतारने का समय नहीं लाया है, क्योंकि उसके शोध, शोधकर्ताओं ने क्लिनिक ट्रायल करने की योजना बनाई है। आईआईई स्पेक्ट्रम की एक रिपोर्ट के मुताबिक किसी व्यक्ति की दिल की धड़कन के बीच का समय या पल्स ट्रांजिशन टाइम की गणना के अप्रत्यक्ष रूप से रक्तचाप की माप की गणना की जा सकती है। दोस्तों अगली बड़ी खबर है, मोदी की जीत देख पाक का बदला रुख, सुषमा के विमान के लिए खोल दिया एरोस्पेस। जी हां दोस्तों, narendra modi ने फिर से सत्ता पर काबिज होते देखा पाकिस्तान अपने रुख में बदलाव कर रहा है।
नए घटनाक्रम में पाकिस्तान ने विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के लिए अपने हवाई मार्ग खोल दिए हैं। सुषमा स्वराज के एससीओ में बैठक में भाग लेने के लिए किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक जाना था, जो पाकिस्तान की हवाई सीमा से होकर के जाना पड़ता है और इसके लिए पाकिस्तान ने इसकी अनुमति दे दी है। मोदी के फिर से सत्ता पर काबिज होते आहट को देखते हुए पाकिस्तान के सुर बदलते हुए दिखाई दे रहे हैं। दो दिवसीय एससीओ की बैठक में हिस्सा लेने के लिए 21 मई को सुषमा स्वराज का बिश्केक जाना था, जिसके लिए पाक के उनकी सीमा से होकर के जाने की अनुमति दे दी है। अब narendra modi फिर से सत्ता पर काबिज हो गए हैं तो पाकिस्तान अपने रुख में बदलाव कर रहा है। चौदह फरवरी को पुलवामा आतंकी हमले के बाद दोनों देशों के बीच रिश्ते तख्ल हो गए थे, लेकिन अब पाकिस्तान अपने रुख में नरमी संकेत दे रहा है। शुरुआती संकेत विदेश मंत्री सुषमा स्वराज के किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में एससीओ की बैठक में जाने और आने के लिए हवाई मार्ग खोल दिया है। तनावपूर्ण माहौल के बीच पाकिस्तान के भारत के हवाई सीमा बंद कर रखा था। आपको बता दें कि इस बैठक में भारत और पाकिस्तान के संबंधों के तनाव के बीच विदेश मंत्री सुषमा स्वराज और उनके पाकिस्तानी समकक्ष शाह महमूद कुरैशी बिश्केक ने बुधवार को आयोजित शंघाई सहयोग सम्मेलन एससीओ की बैठक में एक दूसरे का अभिनंदन स्वीकार किया। किर्गिस्तान राष्ट्रपति से संयुक्त मुलाकात के दौरान दोनों नेता एक दूसरे के अलग अलग बैठक में भी नजर आए। आपको बता दें कि सुषमा स्वराज और शाह महमूद कुरैशी ने शंघाई सहयोग संगठन में विदेशी मंत्रियों के परिषद के बैठक में हिस्सा लिया था। रूस, चीन, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के तत्कालीन राष्ट्रपतियों ने 2001 में शंघाई में शिखर सम्मेलन में एससीओ की स्थापना की थी।